Hello my dear students, आपका हमारे चैनल Pareeksha में स्वागत है। आज से हम लोग daroga के लिए, Bihar Daroga का एग्जाम है तो उसके लिए हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हर दिन सॉल्व करेंगे एक्सप्लेनेशंस के साथ। तो आप इस सीरीज़ को ज्वाइन करें, ये मैराथन सीरीज़ चलेगा। तो पहला प्रश्न है, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? ऑप्शन ए 15 अगस्त 1947, ऑप्शन बी 26 जनवरी 1950, ऑप्शन सी 26 नवंबर 1949 एंड ऑप्शन डी 2 अक्टूबर 1950। सही उत्तर है 26 जनवरी 1950।
भारत का संविधान 26 नवंबर 1949 को अपनाया गया था, लेकिन इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। 26 जनवरी का चयन इस दिन को पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाने के कारण किया गया था। भारतीय संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है और इसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में बनाया गया था। प्रश्न टू, चंद्रगुप्त मौर्य को सलाह देने वाले विद्वान का नाम क्या था? A Chanakya, B Patanjali, C Manisha, D Panini. Correct option है ऑप्शन ए चाणक्य। चाणक्य, जिन्हें कौटिल्य और विष्णुगुप्ता के नाम से भी जाना जाता है, प्राचीन भारत के एक महान अर्थशास्त्र और राजनीतिज्ञ थे। उन्होंने अर्थशास्त्र नामक ग्रंथ की रचना की। चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को मौर्य साम्राज्य स्थापित करने में मदद की और उनके प्रधानमंत्री बने। उनका योगदान भारतीय राजनीति और अर्थव्यवस्था में मूल्य है। क्वेश्चन थ्री, प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? ए औद्योगिकरण, बी कृषि विकास, सी आत्मनिर्भरता एंड डी गरीबी उन्मूलन। सही उत्तर है ऑप्शन बी कृषि विकास। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना 1951 से 56 का मुख्य उद्देश्य कृषि विकास था। इस योजना का मुख्य फोकस सिंचाई, भूमि सुधार और खाद्य उत्पादन करना था और उसको बढ़ाना था। यह योजना हरोद डोमर मॉडल पर आधारित थी। इस योजना के तहत नांगल और हरिकुंड जैसे बड़े बांधों का निर्माण किया गया। क्वेश्चन फोर, किसे भारतीय पुनर्जागरण का जनक कहा जाता है? Option A Swami Vivekananda, option B Raja Ram Mohan Roy, C Bal Gangadhar Tilak and D Dayanand Saraswati. सही उत्तर है बी राजा राम मोहन रॉय। राजा राम मोहन रॉय को भारतीय पुनर्जागरण का जनक कहा जाता है। उन्होंने सती प्रथा, बाल विवाह और जातिगत भेदभाव जैसी कुरीतियों के खिलाफ आंदोलन किया। उन्होंने 1828 में ब्रह्मो समाज की स्थापना की और भारतीय समाज में सुधार के लिए आधुनिक दृष्टिकोण प्रस्तुत किया। क्वेश्चन फिफ्थ, संसद का संयुक्त सत्र कौन बुलाता है? ए राष्ट्रपति, बी प्रधानमंत्री, सी लोकसभा अध्यक्ष, डी राज्यसभा के सभापति।
सही उत्तर है ए, राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत जब लोकसभा और राज्यसभा के बीच किसी विधेयक को लेकर मतभेद होता है तो राष्ट्रपति संसद का संयुक्त सत्र बुलाते हैं और इस सत्र की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। क्वेश्चन सिक्स, पृथ्वीराज रासो किसने लिखा? A Kalidas, B Chand Bardai, C Tulsidas, D Jaydev. सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है बी चंद बरदाई। पृथ्वीराज रासो एक ऐतिहासिक काव्य है जिसे चंद बरदाई ने लिखा। यह काव्य पृथ्वीराज चौहान के जीवन और वीरता का वर्णन करता है। चंद बरदाई पृथ्वीराज चौहान के दरबार में कवि थे। क्वेश्चन सेवन, भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? A Majuli, B Sahebganj, C Dibrugarh, D Porbandar. सही उत्तर है ए माजुली। माजुली जो ब्रह्मपुत्रा नदी से स्थित है, भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। यह असम राज्य में स्थित है और 2016 में इसे भारत का पहला द्वीप जिला घोषित किया गया। माजुली अपनी सांस्कृतिक धरोहर और वैष्णव मठों के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन एट, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? ए चंद्रगुप्त मौर्य, बी चंद्रगुप्त प्रथम, सी समुद्रगुप्त, डी स्कंदगुप्त। सही उत्तर है बी चंद्रगुप्त प्रथम। गुप्ता साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी। उनका शासनकाल 319 टू 335 ई के बीच माना जाता है। उन्होंने महाराजाधिराज की उपाधि का धारणा भी की थी और अपने साम्राज्य का विस्तार किया। गुप्त वंश को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। क्वेश्चन नाइन, भारत का पहला विज्ञान शहर साइंस सिटी कहाँ स्थित है? Option A Delhi, option B Kolkata, option C Mumbai and option D Bangalore. सही उत्तर है ऑप्शन बी कोलकाता। भारत का पहला साइंस सिटी कोलकाता में स्थित है। उसका उद्घाटन 1 जुलाई 1997 को हुआ था। यहाँ विज्ञान के प्रचार और शिक्षक के लिए एक प्रमुख केंद्र है। यहाँ विज्ञान और प्रौद्योगिकी के संबंधित प्रदर्शनी, थिएटर और अन्य सुविधाएं उपलब्ध हैं। प्रश्न 10, चिपको आंदोलन किससे संबंधित था? ए पर्यावरण संरक्षण, बी श्रमिक अधिकार, सी महिला सशक्तिकरण, डी कृषि सुधार। सही उत्तर है ए पर्यावरण संरक्षण। चिपको आंदोलन 1973 में उत्तराखंड के चमोली जिले में शुरू हुआ। इस आंदोलन में ग्रामीण महिलाओं ने पेड़ को काटने से बचने के लिए उन्हें गले लगाया। यह आंदोलन पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है।
क्वेश्चन 11, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? A Bal Gangadhar Tilak, B W C Banerjee, C Annie Besant and D Dadabhai Naoroji. सही उत्तर है बी डब्ल्यू सी बैनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई थी और इसके पहले अधिवेशन की अध्यक्षता डब्ल्यू सी बैनर्जी ने की थी। यह अधिवेशन मुंबई में आयोजित हुआ था। कांग्रेस के गठन का उद्देश्य भारतीयों को एक राजनीतिक मंच देना था ताकि वे ब्रिटिश सरकार के खिलाफ अपनी मांग रख सके।
प्रश्न 12, किस अधिनियम के तहत भारत सरकार अधिनियम 1935 को लागू किया गया? ऑप्शन ए भारत शासन अधिनियम 1909, ऑप्शन बी मॉन्टेग्यू चेल्सफोर्ड सुधार 1919, ऑप्शन सी भारत सरकार अधिनियम 1935, ऑप्शन डी भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। सही उत्तर है भारत सरकार अधिनियम 1935। भारत सरकार अधिनियम 1935 ब्रिटिश शासन के तहत भारत सरकार का सबसे लंबा और विस्तृत कानून था। इसे प्रांतीय स्वतंत्रता की शुरुआत और संघीय सरकार का प्रावधान किया। भारतीय संविधान के कई प्रावधान इसी अधिनियम से प्रेरित हैं। प्रश्न 13, भारतीय पंचायती राज प्रणाली किस अनुच्छेद के तहत स्थापित की गई? अनुच्छेद 73, अनुच्छेद 243, अनुच्छेद 356 एंड अनुच्छेद 368। हरित क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? A M S Swaminathan, B Norman Borlaug, C Rajiv Gandhi and D Chidambaram Subramanian. सही उत्तर है ऑप्शन बी नॉर्मन बोरलॉग। हरित क्रांति का मुख्य श्रेय नॉर्मन बोरलॉग को दिया जाता है, जिन्होंने उन्नत गेहूं किस्म विकसित की। भारत में इसे लागू करने में एम एम एस स्वामीनाथन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसका उद्देश्य खाद्य उत्पादन को बढ़ाना और कृषि में आत्मनिर्भरता लाना था। प्रश्न 15, प्रसिद्ध तांडव नृत्य किस देवता से संबंधित है? ए भगवान विष्णु, बी भगवान शिव, सी भगवान ब्रह्मा एंड डी देवी दुर्गा। सही उत्तर है बी भगवान शिव। तांडव नृत्य भगवान शिव द्वारा किया गया एक दिव्य नृत्य है। यह नृत्य सृष्टि के निर्माण, संरक्षण और विनाश का प्रतीक है। शिव का यह रूप नटराज के रूप में प्रसिद्ध है। प्रश्न 16, संविधान का मूल संरक्षण सिद्धांत किस मामले में आया? गोलकनाथ मामला, केशवानंद भारती मामला, मिनर्वा मिल्स मामला, शंकर प्रसाद मामला। सही उत्तर है बी केशव नंदा भारती मामला। 1973 के केशवानंद भारती मामले में सुप्रीम कोर्ट ने मूल संरक्षण सिद्धांत दिया। इसके तहत यह तय किया गया कि संसद संविधान में संशोधन कर सकती है, लेकिन संविधान की मूल संरचना को नहीं बदल सकती। भारतीय रुपए पर रुपए का प्रतीक किसने डिजाइन किया? उदय कुमार, अनिल सिन्हा, विनोद बिहारी, सुशील कुमार। सही उत्तर है ए उदय कुमार। भारतीय रुपए का प्रतीक रुपए 2010 में अपनाया गया। इसे भारतीय डिजाइनर उदय कुमार ने डिजाइन किया। यह प्रतीक भारतीय और रोमन लिपि का मेल है, जो भारतीय संस्कृति और वैश्विक पहचान को दर्शाता है। प्रश्न 18, किस गुफा में विष्णु की विष्णु पद मुद्रा मूर्ति प्रसिद्ध है? ए अजंता गुफा, बी एलिफेंट गुफा, सी एलिफेंट की गुफा, डी बदामी गुफा। सही उत्तर है बी एलिफेंट की गुफा। एलिफेंट गुफाएं मुंबई के पास स्थित हैं और यहाँ भगवान शिव के विभिन्न रूपों के साथ विष्णुपद मुद्रा में भगवान विष्णु की मूर्ति भी देखी जा सकती है। यह गुफाएं यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में भी सूचीबद्ध है। क्वेश्चन 19, भारत में पहला सार्वजनिक रेल मार्ग कब और कहां शुरू हुआ? ए 1853 मुंबई से थाने, बी 1854 कोलकाता से रानीगंज, सी 1856 चेन्नई से आरकोट एंड डी 1857 कानपुर से इलाहाबाद। सही उत्तर है ऑप्शन ए 1853 मुंबई से थाने। भारत में पहली सार्वजनिक रेल सेवा 16 अप्रैल 1853 को मुंबई और थाने के बीच शुरू हुई। इस मार्ग की लंबाई 34 किलोमीटर थी और इसमें तीन इंजन लगाए गए थे। यह ब्रिटिश भारत में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत और प्रतीक माना जाता है। प्रश्न 20, भारत के किस राज्य में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? Paschim Bengal, B Assam, C Manipur, D Arunachal Pradesh. सही उत्तर है ऑप्शन बी असम। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है और यह एक सींग वाले गैंडे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। इसे 1985 में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में घोषित किया गया। यह उद्यान ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे फैला हुआ है।